चलो यार आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो के अंदर हम लोग Login page अपना कस्टमाइज़ करते हैं। हम लोग काफ़ी चीज़ें कर लिए थे बट अभी तक हम लोग लॉगिन कर पा रहे थे, बट हम लोग Login page हमारे अनुसार नहीं दिख रहा था। जैसे हमारे पेज, हमारे वेबसाइट पे अगर आप देखो तो साइन अप तो पेज हमने डिज़ाइन किया अपने अनुसार, सारे पेजेस हमने अनुसार अपने अनुसार हम लोगों ने डिज़ाइन किए थे। Login login page but नहीं डिज़ाइन कर पाए थे हम लोग। मैं दिखाता हूँ कैसे। अगर हम लॉगिन पे क्लिक करें तो बाय डिफ़ॉल्ट हमें ये spring security का Login page दिख रहा है। यहाँ पे ना हम डार्क थीम कर सकते, ना लाइट थीम कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते। अगर हम डार्क थीम पे हो तब भी आपको यही वाला डिफ़ॉल्ट पेज दिखेगा और लाइट थीम पे हो तब भी दिखेगा। That means ये by default auto generated page है, वही हमें दिख रहा है। बट हम चाहते हैं कि इसको हम कस्टमाइज़ करें। कैसे कस्टमाइज़ करेंगे सब चीज़ मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताता हूँ। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम लोगों ने लॉगिन कंप्लीट कर लिया है, मतलब हम लोगों ने ये बना लिया कि बंदा लॉगिन कर सके, साइन अप कर सके। आ जाते हैं अपने कोड के अंदर एंड कोड के अंदर बहुत सारी चीज़ आपको देखने को मिलेगी इस वाले वीडियो के अंदर। हम ओपन करेंगे अपना spring कॉन्फ़िगरेशन वाली क्लास, इसको फुल स्क्रीन पे कर लेंगे। एंड यहाँ पे सबसे पहले जो अनयूज्ड हम लोगों ने कुछ इंपोर्ट्स किए थे उसको हटा देंगे। एंड अगर हम नीचे स्क्रॉल करते हैं तो क्या क्या मैंने बनाया कुछ बताते चलता हूँ। एक मेथड बनाया ऑथेंटिकेशन प्रोवाइडर के लिए, डाओ ऑथेंटिकेशन प्रोवाइडर, जहाँ हमने डेटाबेस से यूज़र को निकालना है ये कॉन्फ़िगर किया था अपनी यूज़र डिटेल सर्विस और पासवर्ड इनकोडर। नेक्स्ट हमने spring security configure, spring security में security फिल्टर चेन कॉन्फ़िगर किया था। यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जहाँ हमने राउट को मैनेज करना सीखा था कि एक्चुअली हम किसी राउट को कैसे ऑथेंटिकेट कर सकते हैं, कैसे हम लोग प्राइवेट रख सकते हैं, कैसे हम लोग पब्लिक रख सकते हैं, कैसे किसी यूज़र को ऑन बेसिस ऑफ रोल कैसे हम इसको राउट को यूज़ करा सकते हैं। ठीक है, ये सब चीज़ मैंने बताया था। नेक्स्ट हमने नीचे देखो तो आपको मैंने बताया था कि हम कौन सा लॉगिन यूज़ करना चाह रहे हैं, ये चीज़ यहाँ हमने बताई थी H T T P dot form login, ऐसे करके बहुत सारे लॉगिन है। एंड फॉर्म लॉगिन का सारा customisation जो पास करना है हमें यहाँ पे पास करना है। कैसे, मैं दिखाता हूँ। बाय डिफॉल्ट अभी हमने डिफॉल्ट customisation या डिफॉल्ट सारी कॉन्फ़िगरेशन पास कर दी थी with the help of this method. ये मेथड क्या कर रहा था, return the customizer that does not alter the input arguments. And basically ये मतलब डिफॉल्ट विद डिफॉल्ट का मतलब सारी डिफॉल्ट customisation सब चीज़ हमने यहाँ पे पास कर रखी थी कि भैया अभी आप डिफॉल्ट चीज़ें यूज़ कर लो, सिंपल। बट अब हम यहाँ पे डिफॉल्ट चीज़ नहीं यूज़ करेंगे। हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक लैम्डा लेंगे एंड इस लैम्डा के अंदर हम लोग सारी कॉन्फ़िगरेशन दे सकते हैं। और ये हमें मिल गया है एक्चुअली फॉर्म लॉगिन कॉन्फ़िगरर। ये तो इस फॉर्म लॉगिन कॉन्फ़िगरर के हेल्प से हम लोग पूरा फॉर्म लॉगिन चेंज कर सकते हैं, सब कुछ। कैसे मैं बताता हूँ। सबसे पहले मैं अपने फॉर्म लॉगिन का फॉर्म चेंज करूंगा। तो गाइज अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इस लॉगिन फॉर्म को यूज़ करके हम अपने लॉगिन फॉर्म को कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमें अपना लॉगिन का यूआरएल बताना है, हम चाहते हैं कि हम स्लैश लॉगिन फायर करें, यहाँ पे स्लैश लॉगिन, और हमें हमारा खुद का एक यूआरएल हो जहाँ पे हमने Login page बना के रखा हो। तो हम यहाँ पे आके बता सकते हैं। अब देखो यहाँ पे हम इस फॉर्म लॉगिन का यूज़ करके डॉट एंड यहाँ पे आप Login page बता सकते हो कि हमारा जो Login page है वो स्लैश Login पे है, स्लैश Login पे, Login पे है। एंड इतना करने के बाद सिंपली आप अपने प्रोजेक्ट को सेव करिए। एंड जैसे ही आप इस Login को रिफ्रेश करोगे, आप देखोगे यहाँ पे ये देखिए, अब आपका Login ओपन हो गया है। देखिए welcome to login page. That means अब बाय डिफॉल्ट जो Login page Spring Security हमें दे रहा था, उस Login से अब हमें कोई मतलब नहीं है, क्योंकि अब हमारा Login page चल रहा है। ऐसा क्यों हो पा रहा है? क्योंकि आपने यहाँ पे चीज़ें क्या कर दी है, आपने चीज़ें अपने अनुसार कस्टमाइज़ कर दी है कि अब हमें Login page हमने बना रखा है स्लैश Login पे। वाह, तो अब हम यहाँ पे एक Login page बना सकते हैं, पूरा प्रॉपर Login page बना सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें हम लोग कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अब जैसे फॉर एग्जांपल, अच्छा आप चेनिंग भी कर सकते थे डायरेक्टली, आप यहाँ पे डॉट लगा के डायरेक्टली हर चीज़ चेन कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ पे login process URL, login process URL, आप कहेंगे हमारा जो Login प्रोसेस यूआरएल है वो स्लैश डू या ऑथेंटिकेट है, ऑथेंटिकेट है, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है गाइस, समझिए बात को। इसका मतलब जो आपका पेज बना रखा होगा वो स्लैश Login पे रखा होगा, लेकिन जब पेज सबमिट होगा तो आपको वो पेज इस इस यूआरएल पे सबमिट करना होगा, समझ गए। इस यूआरएल पे मतलब Login page तो इस पे होगा, बट Login जो प्रोसेसिंग होगी वो इस पेज पे होगी। तो इस स्लैश ऑथेंटिकेशन पे आपको अपना फॉर्म सबमिट करना पड़ेगा, जो फॉर्म आप मैनुअल बनाओगे। ये हमने क्या किया, ये हमने चेन किया है, form login dot login page dot login processing URL, ऐसा करके आप मल्टीपल चीज़ें चेन कर सकते हो। बट इफ यू वांट कि हम ये स्टेटमेंट यहाँ खत्म कर दें तो आप form login, form login dot ऐसे भी यूज़ कर सकते हो, अलग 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 काम करने के लिए अलग अलग चीज़ यूज़ कर सकते हो। तो अब जो आपका फॉर्म Login या फॉर्म Login होगा, Login का फॉर्म होगा इस यूआरएल पे रखा होगा, आप बनाओगे, जब वो फॉर्म सबमिट होगा तो वो ऑथेंटिकेट पे सबमिट होगा। किस पे? ऑथेंटिकेट पे सबमिट होगा। नेक्स्ट, बहुत सारी चीज़ें आप कस्टमाइज कर सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, चेनिंग, चेनिंग ही यूज़ करता हूँ। I am going to use chaining या नॉर्मल यूज़ करते हैं यही, ठीक है। And then form login dot, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको चाहते हो, आप चाहते हो कि भैया हम जब सक्सेस हो, एक बार Login हमारा सक्सेस हो जाए तो हम फॉरवर्ड हो जाए अपने आप से एक यूआरएल पे, तो आप यूज़ करोगे सक्सेस फॉरवर्ड यूआरएल और यहाँ अपना यूआरएल दोगे स्लैश यूजर स्लैश डैशबोर्ड पे अपने आप से फॉरवर्ड हो जाएगा बंदा। तो जैसे Login होगा कंप्लीटली अपने आप से वो फॉरवर्ड हो जाएगा किस पे, स्लैश यूजर स्लैश डैशबोर्ड पे, ठीक है। और अगर एरर आती है तो आपको किस पेज पे ट्रांसफर करना है, उसके लिए आप ये वाला मेथड यूज कर सकते हो, form login dot failure forward URL, मतलब अगर आपका Login फेल हो गया उस केस में slash login slash error equal to true पे फॉरवर्ड हो जाएगा। ऐसा करके बहुत सारी चीज़ यूज़ कर सकते हो। डिफ़ॉल्ट सक्सेस है बाय होम है, ठीक है, ये तो समझ गए होगे आप। नेक्स्ट, जैसे for example form login dot आपको यूज़ करना है यूज़र नेम पैरामीटर, मैं कहूँगा ईमेल। अब देखो इसका मतलब ये है गाइस कि जब हम एक फॉर्म बनाएंगे अपना Login तो वहाँ पे जो नेम वाला फील्ड होगा, यूज़र नेम वाला फील्ड होगा, उसका नेम क्या होगा, हम यहाँ पे ईमेल लेंगे और पासवर्ड वाला फील्ड में हम यहाँ पे पासवर्ड लेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे पासवर्ड पैरामीटर भी दे सकते हो एंड यूज़र नेम पैरामीटर दे सकते हो। बस याद रखिएगा जब हम Login फॉर्म डिजाइन करेंगे तो वहाँ पे जो यूज़र नेम होगा उसका नाम होगा ईमेल, यूज़र नेम वाला फील्ड, और जो पासवर्ड वाला फील्ड होगा उसका नाम होगा पासवर्ड, ठीक है। तो यहाँ पे हर चीज़ कस्टमाइज कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट ये यूज़र नेम होता है एंड ये पासवर्ड होता है। इस पर क्लिक करके आई थिंक आप देख भी सकते हो, ये देखिए ठीक है। So the H T T P parameter to look the user name when the performing authentication. Okay, next हम थोड़ा सा इसको नीचे लाने की कोशिश कर रहे हैं, बट ये आ नहीं रहा है। वाई वाई इट्स नॉट, ठीक है, आई थिंक इतना। ये पासवर्ड के लिए, तो ये पासवर्ड ये देखिए the H T T P parameter look for password when performing authentication, तो ये पासवर्ड के लिए देखेगा। नेक्स्ट अगर और भी चीज़ हम कुछ करना चाहें, जैसे हम चाहते हैं कि कुछ काम अगर हम करें सक्सेस होने पे, तो आप यहाँ पे सक्सेस हैंडलर भी लगा सकते हो। ये देखिए यहाँ पे आप एक handler authentication success handler pass कर सकते हो, क्लास का ऑब्जेक्ट। जब सक्सेस होगा ऑथेंटिकेशन तब ये मेथड या ये क्लास अपने अंदर के मेथड्स को कॉल कर लेगा। ठीक है, आ, हम लोग देखेंगे अभी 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 भी देखेंगे एग्जैक्टली सेम तरीके से आप फेलियर हैंडलर भी पास कर सकते हो कि अगर फेल हो जाए, ये देखिए, तो ऑथेंटिकेशन फेलियर हैंडलर अपने आप से चल जाए। ठीक है, सो मैं एक बार करके दिखाता हूँ आपको फेलियर हैंडलर, चलो करके दिखाता हूँ कि अगर फेल हो गया तो हम new authentication failure handler and यहाँ पे हम लोग हम ये देखिए, सो आपके पास ऑन ऑथेंटिकेशन फेलियर मेथड है, ये अपने आप से चल जाएगा जैसे ही ऑथेंटिकेशन फेल होगा। एंड then आपको यहाँ पे कोड लिखना होगा, आपको मैनुअली फिर उसको रिडायरेक्ट करना होगा जिस पेज पे ले जाना चाहो। तो इस तरह फेलियर है, सेम तरीके से हम यहाँ पे form login dot success handler use कर सकते हो एंड यहाँ पे आप एक ऑब्जेक्ट पास करोगे सक्सेस ऑथेंटिकेशन सक्सेस हैंडलर का, एंड देन आप बल्ब पे क्लिक करके एंड देन ये देखिए, तो अब ऑन ऑथेंटिकेशन सक्सेस चलेगा। तो अगर सक्सेस हो जाता है तो आपका ये मेथड चलेगा, तो आपको फिर से यहाँ से मैनुअली आप उसको रिडायरेक्ट वगैरह कर सकते हो। तो ये मेथड है अगर आपको हैंडलर, सक्सेस हैंडलर और फेलियर हैंडलर मैप करना है उस, उस केस में। अभी के लिए मुझे ये नहीं चाहिए, बस ये सिर्फ समझाने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक आप कमेंट आउट कर दीजिए, यहाँ से लेकर के एंड यहाँ तक का कमेंट आउट कर दीजिए। ठीक है, दैट्स इट। अभी इसको बाद में हम लोग यूज़ करेंगे। ये वाली भी लाइन कमेंट आउट होनी चाहिए हमारी, यस। ठीक है, और क्या चीज़ कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ कर सकते हो, बट अभी इतना ही ज़रूरत है हमें, हमारे लिए इसकी इन्फॉर्मेशन इसकी ज़रूरत होगी जब हम अपना लॉगिन फॉर्म डिज़ाइन करेंगे। सो, हम लोग लॉगिन फॉर्म डिज़ाइन कर लेते हैं, क्या देखते हैं भाई ज़्यादा, हाँ ठीक है, लॉगिन फॉर्म हम लोग डिज़ाइन कर सकते हैं बिल्कुल। तो चलो हम लोग लॉगिन फॉर्म यहाँ पे डिज़ाइन कर दें फटाफट। ठीक है, लॉगिन पे एक फॉर्म बना लेते हैं and let's go to the login page. Directly यहीं से ओपन के लिए कमांड पी या control P and login dot H T M L पे जाइए एंड ये पेज हमें डिज़ाइन करना है। तो हम क्या करते हैं, welcome to login page है ना, हम लोग अपने साइन अप का फॉर्म ले लेते हैं उठा के। हम लोग यहाँ आते हैं register dot H T M L and ये फॉर्म उठा लेते हैं। बहुत ईजी है। हम लोग क्या करेंगे, ये ग्रिड से उठाएंगे, पूरा ग्रिड्स उठाएंगे, लॉगिन पे आएंगे एंड ये ग्रिड हम यहाँ पे चिपका देंगे बस। अब हमें चाहिए क्या क्या नहीं चाहिए हम लोग चेंज कर लेंगे अपने हिसाब से। जैसे फॉर एग्जांपल हमें यहाँ पे चाहिए होगा साइन अप की जगह हम यहाँ पे लिख देंगे login here and start managing contacts on cloud, ये सब तो ठीक है। फॉर्म भी चाहिए एंड और नेम वाली फील्ड आई डोंट वांट, ये नेम फील्ड हमें नहीं चाहिए, हटा देंगे। ईमेल वाली फील्ड चाहिए, ये बेसिकली ईमेल को हम बना देंगे यूज़र नेम, ये हमारा यूज़र नेम है तो ठीक है। देन पासवर्ड वाली फील्ड हमें चाहिए, फ़ोन वाली फील्ड नहीं चाहिए, इसको हटा दो। अबाउट वाली फील्ड भी नहीं चाहिए, इसको भी हटा दो। एंड बटन्स है, बटन में हमें चाहिए Login, Login चाहिए एंड that's it. एक बार हम आते हैं एंड ओके, सो कुछ गड़बड़ हो गया, कुछ आई थिंक मैसेज, एक बार देख लो क्या गड़बड़ हुआ। नीचे आ जाओ, टेम्पलेट प्रोसेस नहीं कर पा रहा ये। ओके, सो ये गड़बड़ ये हो रहा है कि हम लोगों ने जो फॉर्म पे ये एट्रीब्यूट्स लगाए, इन एट्रीब्यूट्स को आप हटा दीजिए थोड़ी देर के लिए, ठीक है। इन एट्रीब्यूट्स को हम अभी दोबारा से लगाएंगे एंड then मैं आपको समझाऊंगा। सेव कर लो एंड यहाँ से रिफ्रेश करो। आ, अभी भी कुछ गड़बड़ हो रहा है, let's find out. Okay okay, so ये गड़बड़ हो रहा है क्योंकि हम लोगों ने मैप कर रखा है ऑब्जेक्ट को। इस फील्ड को भी हटा दो एंड, एंड एक काम करो, हटाओ मत, कमेंट आउट कर दो। ओके, सो इसके अंदर आई थिंक कमेंट आउट नहीं होगा, कोई बात नहीं, हटा दो। एंड पैराग्राफ को मैं कमेंट कर दे रहा हूँ, एरर वाले पैराग्राफ को कमेंट आउट कर दूंगा बस। सेम यहाँ पे भी हम पासवर्ड वाले डेटा फील्ड वाले को हटा देंगे, डेटा टी एच फील्ड को, एंड पासवर्ड वाले को कमेंट कर देंगे। इसको बाद में ज़रूरत पड़ेगी तो इसलिए हमने हटा दिया। एंड रिफ्रेश करेंगे, ये देखिए आपके पास Login आ चुका है, ये आपका साइन अप है, ये आपका Login है, ठीक है, perfect. Start, start manage contacts on cloud and यहाँ पे आ गया। ये हमारा ईमेल आईडी, ये हमारा पासवर्ड है, ये Login है, ये हमारा रीसेट वाला फॉर्म है बेसिकली, जिसमें दिक्कत हो रही थी, अगर याद करो इसमें भी दिक्कत हो रही थी, तो इसको भी हम लोग सही कर लेंगे यार। हम लोग क्या करेंगे, इसको भी सही कर लेंगे। ये एक्चुअली इसलिए दिक्कत हो रही है क्योंकि हम लोगों ने रीसेट बना रखा है। आप देखो, ये देखिए इसका टाइप रीसेट बना रखा है, इसलिए प्रॉब्लम हो रही है। टाइप इसका रीसेट बना रखा है, अगर ये टाइप हम हटा देंगे तो आप देखोगे ये प्रॉब्लम हट जाएगी। ये देखिए, बट कोई दिक्कत नहीं, हमें तो चाहिए भाई, अभी तो इसको रीसेट ही करना है। एंड हो क्या रहा है, फ्लो बाइट क्या कर रहा है, फ्लो बाइट रीसेट बटन को बाय डिफॉल्ट वो बैकग्राउंड कलर दे रहा है, ओपेसिटी इसकी बढ़ा दे रहा है। मैं क्या करता हूँ, एक बार ओपन करता हूँ base dot H T M L और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, फ्लो बाइट को ऊपर कर देता हूँ और हमारी सी एस एस नीचे रहेगी तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, क्योंकि हमारी सी एस एस फ्लो बाइट को ओवरराइट करनी चाहिए। सेव कर देंगे एंड अब हम देखेंगे तो आई थिंक हाँ आप सही है, साइन अप भी, साइन अप में भी ऐसे ही हो जाएगा, परफेक्ट। एंड थोड़ा सा मैं क्या करूँगा, हल्का सा Login में जो बॉर्डर यूज़ करूँगा अपने फॉर्म का बॉर्डर यूज़ करूँगा, वो ब्लू नहीं यूज़ करूँगा, मैं ग्रीन यूज़ करूँगा। मैं ग्रीन बॉर्डर्स पे जाऊँगा, यस, तो यस यस, तो ईमेल यहाँ डाल सकते हैं या पासवर्ड डाल सकते हैं। अब मेन आते हैं बात पे, इस फॉर्म को सबमिट कहाँ पे करेंगे, तो फॉर्म पे आ जाओ भाई, फॉर्म पे आ जाओ, ये रहा फॉर्म। यहाँ पे सबमिट करने के लिए एट्रीब्यूट्स मैं यूज़ करूँगा। सबसे पहले हम लोग क्या यूज़ करेंगे, मेथड ऑब्वियसली बात डेटा जाएगा, पोस्ट के फॉर्मेट में जाएगा। दूसरी चीज़ इसका जो एक्शन होगा, तो डेटा टी एच एक्शन जो होगा, एक्शन होगा वो होगा ये लिंक है, ऑब्वियस बात यूआरएल है तो हम एट द रेट से बताते हैं स्लैश ऑथेंटिकेट, ऑथेंटिकेट, क्योंकि हमने अभी कॉन्फ़िगर किया था थोड़ी देर पहले, अगर आपको पता हो तो हमने ऑथेंटिकेट के लिए ये देखिए Login प्रोसेसिंग यूआरएल जो है वो ऑथेंटिकेट है। दैट मीन्स हमारा जो Login होने के लिए फॉर्म आएगा, प्रोसेस होगा, वो इस यूआरएल पे होगा। तो हम ये वाला यूआरएल पास कर देंगे अपने यहाँ पे, ठीक है, परफेक्ट, ये हो गया। नेक्स्ट, बाकी डेटा को स्टोर करने के लिए तो हम यूजर Login रिक्वेस्ट वगैरह फॉर्म यूज़ करेंगे, वो तो अलग बात है, ठीक है, वो that's, that's a different thing, but login के लिए जाएगा ये यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद जो यूज़र नेम हम यूज़ करेंगे, देखो यहाँ पे जो हम लोग ईमेल या यूज़र नेम का जो हम लोग फील्ड का नाम यूज़ करेंगे ईमेल है, एंड पासवर्ड वाली फील्ड का नाम पासवर्ड है। इसको आप बदल सकते हो अपने हिसाब से। तो हम यूज़र नेम के लिए आते हैं यहाँ पे, ये देखिए यूज़र नेम, इसका जो नाम होगा वो ईमेल होगा, एंड इसका जो नाम होगा, इस वाले फील्ड का नाम होगा वो पासवर्ड होगा। आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट अगर आप नहीं पास करते हो तो उस केस में वो यूज़र नेम ही होता। आप इस पर ले जाके क्लिक करो, आई थिंक इस पर क्लिक करके देखोगे तो आप देखोगे S T D parameter to look for the user name when performing authentication default user name. ये देखिए डिफॉल्ट जो है वो यूज़र नेम है। तो अगर आपने ये चीज़ नहीं लिखी होती, ये वाली लाइन नहीं लिखी होती, तो बाय डिफॉल्ट आपको यहाँ पे यूज़ करना पड़ता है यूज़र नेम। बट आपने क्योंकि चेंज करके यूज़र नेम को ईमेल कर दिया तो आपको यहाँ पे ईमेल यूज़ करना है। आपने पासवर्ड यूज़ कर लिया तो पासवर्ड करना है, ठीक है। सो हमने दोनों चीज़ में यहाँ पे चेंजेस कर दिए हैं, ठीक है, अपने Login page के अंदर पासवर्ड कर दिया नेम, इसका नेम, और इसका नेम हमने कर दिया है ईमेल। एंड दैट्स इट, बस इतना ही आपको करना है। अब यहाँ से भी Login हो जाएगा, प्रॉपरली Login हो जाएगा। एंड Login है वो हमारा सबमिट बटन है। लेट्स फाइंड आउट, देखते हैं Login होता है कि नहीं होता। तो हम रिफ्रेश कर लेते हैं, Login पे आते हैं एंड यहाँ पे हम डालते हैं ईमेल आईडी एंड Login करते हैं। एंड here we go, आप देखोगे कुछ एरर आ गई, स्लैश ऑथेंटिकेशन पे जा रहा है, कुछ एरर आ रही है। एरर क्या करिए, आप नीचे आओगे, आई थिंक आपको प्रॉपर दिखना चाहिए एरर। वो कह रहा है no resource found for the okay authenticate पे, ऑथेंटिकेशन पे नहीं चल रहा है। ये इसलिए प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि हम लोगों ने आई थिंक गलत नाम दे दिया। आ, ये ऑथेंटिकेट है एंड हम लोगों ने दे दिया है अपने Login फॉर्म के अंदर ऑथेंटिकेशन। टाइप करते समय मैंने ध्यान नहीं दिया, सो इसको हम चेंज करेंगे, इसको हम ऑथेंटिकेट कर देंगे। सेव कर दीजिए एंड अगेन आएंगे, रिफ्रेश करेंगे, अगेन एंड अगेन सेव करेंगे, Login करेंगे एंड आप देखोगे तो ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि no static resource found for the user slash dashboard. ये देखिए इसने Login करा दिया, बट जब इसने रिडायरेक्ट किया यूजर स्लैश डैशबोर्ड तब उसको कुछ नहीं मिला। आई थिंक इसकी भी स्पेलिंग हम लोगों ने यहाँ पे गलत कर दी है, तो आप यहाँ पे आओ एंड यहाँ पे इसको सही कर दो, ये है slash user slash dashboard.
डैशबोर्ड। तो ये सब डेवलपमेंट में होता रहता है, आपको इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगेन वापस आओ, रिफ्रेश कर लो, यहाँ पे पासवर्ड डालो एंड आप यहाँ पे आकर के लॉगिन कर लो एंड here we go. आप देखो आप प्रॉपरली लॉगिन हो जाओगे एंड इसने रिडायरेक्ट कर दिया, आप देखो ऑथेंटिकेट पे, एंड ऑथेंटिकेट पे आपको क्या दिख रहा है, आपको दिख रहा है यूज़र का डैशबोर्ड पेज, यूज़र का डैशबोर्ड पेज, ठीक है। सभी ऑथेंटिकेट पे कुछ नहीं है। अब आप जा करके यूज़र स्लैश प्रोफाइल भी एक्सेस कर सकते हो, यूज़र स्लैश डैशबोर्ड भी एक्सेस कर सकते हो, डैशबोर्ड भी एक्सेस कर सकते हो, सारी चीज़ें कर सकते हो, ठीक है। लॉग आउट भी कर सकते हो आप, if you want to do log out, तो आप आई थिंक लॉग आउट का यूआरएल हम लोगों ने चेंज नहीं किया। ओके, सो अभी लॉग आउट हम लोग को कस्टमाइज़ करना पड़ेगा यहाँ पे, तो आ जाते हैं भाई लॉग आउट कस्टमाइज़ कर लेते हैं। यहाँ पे आ जाओ, फॉर्म लॉगिन स्लैश या dot log out set log out, मुझे लॉग आउट को कॉन्फ़िगर करना है यहाँ पे यार। लॉग आउट, लॉग आउट पेज को हम लोग कैसे कॉन्फ़िगर करेंगे, so let's find out. Logout page हमें लग रहा है अलग से कॉन्फ़िगर होगा, ये फॉर्म लॉगिन था, ठीक है। सो हम ये मेथड जब ख़त्म हुआ उसके बाहर हम लोग यहाँ पे H T T P security dot log out हम लोग अलग से कस्टमाइज़ कर सकते हैं लॉग आउट फॉर्म, एंड यहाँ पे हम लोग log out dot log out U R L जो है स्लैश लॉग आउट ही यूज़ करेंगे, तो इस यू आर एल से हम लोग लॉग आउट कर सकते हैं, ठीक है। Log out U R L, if you want to change the log out U R L, तो आप लॉग आउट यू आर एल यहाँ पे चेंज कर सकते हो। यहाँ पे कोई और यू आर एल पास कर दो, दैट मीन्स अब बंदा जो लॉग आउट होगा वो इस यू आर एल से लॉग आउट होगा। सेव कर दो एंड आ जाओ यहाँ पे, आ जाओ भाई, एंड देन आप लॉग आउट करने को ट्राई करो एंड एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं, ठीक है। सो अभी आप लॉग इन हो, लॉग इन हो मतलब स्लैश यूजर स्लैश प्रोफाइल बिल्कुल, एंड लॉग आउट जरा हम लोग ट्राई करते हैं। ओके, सो कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, ये कह रहा है कि no static resource found for the, okay, so इसको लॉग आउट नहीं मिल रहा है, how we can do that. आ जाते हैं वापस अपने कोड के अंदर, log out, okay log out U R L की जगह पे हम लोग यूज़ करेंगे log out processing U R L, log out processing U R L सही तो था यार, log out U R L, log out U R L slash log out चाहिए मुझे, और एक बार जब सक्सेस हो जाए तो हमें इसको ले जाना है लॉगिन पे, लॉग आउट ट्रू पे, ठीक है। एक बार मैं अपना एप्लीकेशन रीस्टार्ट कर लेता हूँ, आई थिंक री कुछ प्रॉब्लम हो रही हो, ठीक है। सो मैंने अपना एप्लीकेशन रीस्टार्ट कर लिया, देन अगेन चलते हैं यहाँ पे, एक बार हम आ जाते हैं, ठीक है, लॉगिन पे, लॉगिन, लॉगिन कर लेते हैं एंड यस here वो यहाँ पे लॉगिन आ चुका है। देन, uh, ओके लॉग आउट नहीं चल रहा है, I don't know why it's not. एक बार हम लोग कंसोल भी चेक कर लेते हैं, why it's coming.
क्लिक इसको क्लियर कर दो। आई थिंक ये लॉग आउट ले ही नहीं रहा है। Can you change something URL थोड़ा सा चेंज करते हैं हम लोग। लॉग आउट की जगह हम लोग यूज़ करते हैं डू स्लैश लॉग आउट ठीक है डू लॉग आउट मैंने कर दिया। एंड लेट्स फाइंड आउट कि अब हम लोग यहाँ पे डू डैश लॉग आउट यूज़ करते हैं। और अभी भी दिक्कत आ रही है कुछ। No static resource found find for the do log out हमें एक्चुअली लॉग आउट करना था इस डू लॉग आउट से बट हो नहीं रहा। Do log out again slash fire up कर दें। देखते हैं भाई ये ऐसा क्यों हो रहा है। ओके, सो ये इसलिए नहीं चल रहा है गाइस क्योंकि अगर आप इस मेथड को देखें हम लोग जो लॉग आउट यूआरएल है अगर इसके डॉक्यूमेंटेशन पे अगर हम लोग चेक करते हैं तो यहाँ पे देखो ये कह रहा है कि the URL that triggers log out to occur मतलब इसके अंदर हम वो यूआरएल पास करेंगे जो हमें लॉग आउट कराएगा। लेकिन बाय डिफॉल्ट तो स्लैश लॉग आउट है बट यहाँ पे एक देखो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा हुआ है कह रहा है if C S R F protection is enabled अगर C S R C S R F अगर प्रोटेक्शन इनेबल्ड है तो हमें क्या करना होगा? हमें पोस्ट रिक्वेस्ट हिट करनी होगी। और बाय डिफॉल्ट जब हम हिट कर रहे हैं तो गेट रिक्वेस्ट हिट हो रही है। दैट मीन्स अगर C S R F token enabled है और बाय डिफॉल्ट इनेबल्ड होता है तो हमें वहाँ पे पोस्ट रिक्वेस्ट हिट करनी होगी। मतलब हमें स्लैश डू लॉगआउट पे पोस्ट रिक्वेस्ट हिट करनी है इस केस में। बट अगर हम चाहते हैं तो हम C S R F token को या C S C S R F को डिसेबल कर सकते हैं। हम लोग यहाँ पे S T P security dot S T P security dot C S R F and then हम यहाँ पे डिसेबल यूज़ कर सकते हैं। और कस्टमाइजर हाँ कोलन कोलन क्या हम लोग डिसेबल हम डिसेबल के लिए हमारे पास एक डिसेबल मेथड है तो हम यहाँ पास कर सकते हैं। एब्स्ट्रैक्ट एच टी कॉन्फ़िगरर के अंदर है वो। Abstract H T P abstract H T P configurer I think ये कॉन्फ़िगरर है क्या? लेट्स फाइंड आउट कॉन्फ़िगरर हाँ ठीक है। कोलन कोलन डिसेबल तो हमने मेथड रेफरेंस यहाँ पे यूज़ कर लिया। तो अब हमारा सी एस आर एफ क्या हो गया? डिसेबल हो गया। दैट मीन्स हमारे इस पूरे वेबसाइट के अंदर C S R F disable है दैट डिसेबल है। दैट मीन्स अब हम लोग स्लैश डू लॉग आउट की गेट रिक्वेस्ट कर सकते हैं लॉग आउट करने के लिए। बाकी इनेबल वैसे तो बेस्ट प्रैक्टिस है इनेबल रखना चाहिए। अभी जब ये मेथड यूज़ करोगे तो आप देखोगे enable C S R C S R F protection this is activated by default when using the enable web security. तो ये जब हम यूज़ करते हैं तो अपने आप से सी एस आर एफ टोकन या सी एस आर एफ जो security प्रोटेक्शन होता है वो अपने आप से इनेबल हो जाता है। इनेबल वेब सिक्योरिटी जब हम लोग यूज़ करते हैं, but by default Spring Spring Boot security जो होता है वो इनेबल वेब सिक्योरिटी यूज़ करता है, तो बाय डिफॉल्ट इसको वो ऑन कर देता है। हम लोग इसको डिसेबल कर दिए अभी के लिए। बाद में अगर चाहो तो इनेबल रख सकते हो। अगर आपको ये C S R F protection enabled चाहिए तो आपको बस क्या करना है, इस पर डू लॉगआउट की पोस्ट रिक्वेस्ट करनी है। एक फॉर्म बनाना है, पोस्ट रिक्वेस्ट आपको स्लैश डू लॉगआउट पे कर दीजिएगा।
तो हम यहाँ आते हैं, हमने इसको डिसेबल कर दिया बाय डिफॉल्ट, और अब हम लोग do logout पे क्लिक करते हैं और आप देखोगे आप लॉगआउट हो जाओगे। और यहाँ पे जो देखिए, ये देखिए लॉगआउट में ट्रू वैल्यू आ गई, that means अब आप लॉगआउट हो चुके हो। सो अब हम लॉगिन कर सकते हैं यहाँ पे, और हम एक लॉगआउट बटन देते हैं ज़रा अपने डैशबोर्ड पेज पे। डैशबोर्ड पेज पे यहाँ पे एक लॉगआउट बटन देते हैं, एक एंकर टैग दे देते हैं जो कि data T H H ref H ref, और इसके अंदर हम लोग स्लैश do logout use कर लेंगे एंड यहाँ पे हम लोग लेंगे लॉगआउट। तो अब क्या है, अब हम यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। Let's do that login. Login पे मैंने क्लिक किया एंड एग्जैक्टली अब हम यहाँ से लॉगआउट कर सकते हैं प्रॉपरली, ठीक है। सो अभी हम एक्सेस करते हैं slash user slash profile, exactly access हो रहा है। अब हम डैशबोर्ड पे चलेंगे, तो मैंने डैशबोर्ड एक्सेस हो रहा है। अगर हम लॉगआउट कर दें एंड then again हम प्रोफाइल को एक्सेस करें तो ये एक्सेस नहीं होगा, ठीक है। तो इस हिसाब से हम लोग लॉगआउट भी कर सकते हैं। अगर आपको मैसेज दिखाने हैं तो आपको मैसेजेस प्रॉपरली मिल रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपने कुछ गलत डाल दिया यहाँ पे, ओके, सो ऑथेंटिकेट जब आपने गलत डाल दिया तो ये कह रहा है कि the request is not actually supported, post request. Okay so let's see भाई, एक काम करते हैं, अगर आप गलत यूज़र नेम पासवर्ड डाल रहे हो उस केस में क्या हो रहा है इधर देखते हैं। ओके, एरर आ रही है, उस केस में एरर आ रही है, लेकिन अगर आप सही डाल रहे हो तो लॉग आउट हो रहा है। इसको भी हम लोग सॉल्व करते हैं। हमने गलत डाल दिया जानबूझ के तो एरर आ रही है, वो कह रहा है और the method post is not supported by this URL. Okay okay, so हम लोग एक बार और कॉन्फ़िगरेशन में आते हैं, ऊपर चलते हैं एंड हमने यहाँ पे क्या लिख रखा है, स्लैश ओके फेलियर में। सो हमने फेलियर फॉरवर्ड यूआरएल यूज़ कर रखा है। अब देखो यहाँ पे अगर लॉगिन फेल हो जाता है तो हमें इस यूआरएल पे जाना चाहिए by default, failure forward URL. Otherwise हम लोग इसको ज़रा डिसेबल कर देते हैं, इसको कमेंट आउट कर दो। लेट्स सी, आ जाते हैं, ठीक है। सो आप देखोगे आप वापस से लॉगिन पे आ जाओगे with error command, with error command. But अगर हम ये दे रहे हैं एरर ट्रू तो ये फिर क्यों नहीं आ रहा है? ओके, तो ये बता रहा है कि method not supported, which method not supported. नीचे आओ थोड़ा सा और डिटेल में जानो यार। Type method 405, okay method is not supported. Okay so हमें लग रहा है कि हमें एक ये जो रिडायरेक्ट कर रहा है, I think it is actually doing the post request, post redirect. And हम लोग का जो लॉगिन है वो कंट्रोलर के अंदर लॉगिन हम लोगों ने बना रखा है, वो गेट का बना रखा है, देखो गेट का बना रखा है। अगर हम इसको पोस्ट कर दें, if I can do the post mapping, Sir not contact, change for the login, यहाँ के लिए आप चेंज करो पोस्ट मैपिंग। एंड अगर सेव करेंगे तो अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखोगे, यस, आप देखोगे ऑथेंटिकेट ने आपको रिडायरेक्ट कर दिया, बट प्रॉब्लम होगी कि आपको गेट, गेट के लिए पेज नहीं मिलेगा फिर। तो आपको क्या करो, अगर आपको redirect, if you want to do redirect, तो आपके पास एक Login होना चाहिए। एंड Login के साथ साथ आप यहाँ पे एक Login का गेट, गेट वाला मेथड जो सपोर्ट कर रहा है वो होना चाहिए। साथ ही साथ में इफ यू वांट तो आप यहाँ पे एक पोस्ट वाला मेथड Login का बना लो जो पोस्ट को सपोर्ट कर रहा हो रिडायरेक्ट के लिए। बट फिलहाल मैं नहीं बनाऊंगा, ये सब सिर्फ समझाने के लिए। अभी हम इसको आप कमेंट आउट कर दो, दैट्स इट, ठीक है। सो यस, सो यस, अगर आप कुछ गलत डालोगे तो आपको वापस ले आएगा विद एरर पैरामीटर। अदरवाइज अगर आप सही डालते हो तो आपको प्रॉपर Login कर लेगा। अगर आपको मैसेजेस दिखाने हैं तो आप यहाँ पे कैसे दिखा सकते हो message. If you want to messages तो आपको प्रॉपर मिल रहा है मैसेज Login का, लॉगआउट का, इन योर यूआरएल आपको प्रॉपर आर्गूमेंट्स मिल रहे हैं। इन आर्गूमेंट्स का यूज़ कर सकते हैं मैसेजेस के लिए। तो अगर आप यहाँ पे आएंगे, अगर हम गूगल करते हैं spring security form या Login फॉर्म, तो आपको यहाँ पे मिलेगा, देखिए ये वाला डॉक्यूमेंटेशन मिलेगा। ज़रा इसमें हम क्लिक करते हैं form login and spring security click करेंगे तो आई थिंक पूरा आपको मिल जाएगा डॉक्यूमेंटेशन। इसके अंदर नीचे जाओगे, इसको लाइट मोड पे करोगे तो यहाँ पे पूरा customisation मिल जाएगा। देखिए इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो जो इस तरह हम लोगों ने कॉन्फ़िगरेशन किया था सब चीज़ उन्होंने बता रखा है, Login page, परमिट ऑल, ये सब यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये फॉर्म देखो उन्होंने बता रखा है। अगर आपको एरर दिखाने हैं तो आप पैरम डॉट एरर्स को यूज़ कर सकते हो एरर के लिए, इनवैलिड यूजर नेम पासवर्ड के लिए। एंड अगर लॉग आउट हो गया तो लॉग आउट वाला पैरामीटर आएगा तो आप लॉग आउट यूज़ कर सकते हो, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। सो मैं क्या करता हूँ, हम लोग इसी को कॉपी कर लो एंड अपने फॉर्म के जस्ट ऊपर चिपका दो, एज सिंपल एज दैट। यहाँ पे आ जाओ Login में, एंड जो आपका फॉर्म है ना, फॉर्म कहाँ पे है, आ, थोड़ा सा इसको बंद कर दो एंड ये रहा फॉर्म, इस फॉर्म के ऊपर आप चिपका सकते हो, यहाँ पे सेव कर लो, ठीक है। एंड इफ चल जाएगा, यहाँ पे टी एच इफ की जगह पे आप डेटा टी एच इफ भी लिख सकते हो, बट मैं यहाँ पे कुछ क्लास दूंगा एंड टेक्स्ट में मैं यूज़ करूँगा रेड 400 एंड अगेन यहाँ पे मैं इसके लिए यूज़ करूँगा green, green. And I think हमारा बिल्ड वाला टूल भी नहीं चल रहा है, तो हमें बिल्ड का टूल भी चलाना पड़ेगा। हम एक टर्मिनल और ओपन करेंगे यहाँ पे, लेट्स क्लिक प्लस एंड यहाँ पे हम लोग बिल्ड टूल भी यूज़ करेंगे ये वाला, जिससे हमारी टेलविंड की क्लासेस एक्चुअली बिल्ड हो जाए। नेक्स्ट हम यहाँ पे आते हैं एंड अगर मैं रिफ्रेश करूँ तो आप देखोगे you have been logged out आ रहा है प्रॉपरली, आप लॉग आउट हो चुके हो। बाकी इसको आप सजा के सेंटर पे भी मेंशन कर सकते हो, जैसे फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे टेक्स्ट सेंटर सेंटर यूज़ कर सकते हो so that it can be just shown on the center. और मार्जिन भी वाई में यूज़ कर सकते हो थ्री का, यहाँ पे भी आप text center margin Y three use कर सकते हो। रिफ्रेश करोगे तो ये देखिए, ठीक है। ओके, सो अगेन मैं जाता हूँ Login पे एंड अगर मैं गलत इन्फॉर्मेशन पुट करता हूँ, ये देखिए इनवैलिड यूजर नेम पासवर्ड आ रहा है प्रॉपर, आपने गलत डाल रखा है। अगर आप एक बार Login हो चुके हो, सही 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 Login हो चुके हो, और ओके सो आई थिंक कुछ गड़बड़ हो गया, कैप्स लॉक चल रहा है मेरा, मैंने Login कर लिया एग्जैक्टली। और अगर आप लॉग आउट हो गए तो आप you have been logged out आ गया, और यहाँ पे आप मैसेज, तो आप मैसेज भी दिखा सकते हो अपने हिसाब से बेस्ड ऑन द पैरामीटर कि वो लॉग आउट है कि एरर है, किस हिसाब से आप यहाँ पे पैरामीटर्स रिसीव कर रहे हो। तो आई थिंक हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। कोई बंदा आता, आता है, साइन अप करता है, देन Login कर सकता है, हमारे डैशबोर्ड को देख सकता है। अब बारी आई डैशबोर्ड पेज को डिज़ाइन करने की, साथ ही साथ में बारी आई हमें इंप्लीमेंट करना है ओ ऑथ टू से login with Google and login with GitHub. तो हम लोग नेक्स्ट वीडियोस के अंदर login with Google and login with GitHub cover up करने वाले हैं, जो कि सबसे तगड़ा ट्यूटोरियल होगा। साथ ही साथ में हम यहाँ पे बटन देंगे login with Google and login with GitHub का। अगर चाहो तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि हम लोग कैसा बटन वगैरह देने वाले हैं। सो लेट्स सी एग्जैक्टली कुछ ऐसा। तो हम लोग यहाँ पे बटन यूज़ करेंगे ये एंड ये Login करने के लिए, एंड प्रोसेस सेम होगा, कुछ customisation होगी मैं आपको बताऊंगा, कुछ डॉक्यूमेंटेशन अगर पढ़ने की ज़रूरत होगी तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। बाकी उसके बाद हम लोग जब एक बार login with Google and login with GitHub हो जाएगा, फिर हम अपने डैशबोर्ड पेज को सुंदर बनाएंगे। सो, एक बार मैं कुछ गलत इन्फॉर्मेशन डाल के चेक कर लेता हूँ। यस परफेक्ट। एंड एक बार मैं यहाँ पे लॉग आउट एग्जैक्टली। चलो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस के अंदर, जिसमें हम लोग कोशिश करते हैं इंप्लीमेंट करने की गिटहब और गूगल का सोशल Login. चलिए, अगर आपको वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हाँ यार, अगर आपने पूरी प्लेलिस्ट नहीं एक्सेस की तो एक बार जाकर के एक्सेस करें, क्योंकि हम लोग बहुत तगड़े तगड़े वीडियोस उसके अंदर कवर अप करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।